Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, आपकी बहुप्रतीक्षित डिजिटल डायरी कोर्स 17 कोविड 19 परिदृश्य मैं आपके लिए लेकर आ गया हूँ। दोस्तों, इसके लिए आपको काफ़ी इंतज़ार करना पड़ा, इसके लिए क्षमा चाहता हूँ। समयाभाव के कारण जो है ये डायरी बनाने में मुझे देरी हुई और आज शाम तक मैं कोर्स 18 की भी डिजिटल डायरी आपको उपलब्ध करा दूँगा। तो दोस्तों, आइए आपको दिखाते हैं इस डिजिटल डायरी को। आप इसे अपने यूज़ में लीजिए और अपनी तैयारी को पुख्ता कीजिए। तो दोस्तों, पेश है आपके सामने डिजिटल डायरी। अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक है, आज शाम तक आपको कोर्स 18 की भी मैं डिजिटल डायरी देने की कोशिश करूंगा। कोविड 19 परिदृश्य विद्यालयी शिक्षा में चुनौतियों का समाधान, कोर्स विवरण। आप जानते हैं दोस्तों कि इस कोर्स में क्या-क्या चीज़ें थी। मॉड्यूल का अवलोकन, परिचय, कोविड 19 परिदृश्य विद्यालय शिक्षा के लिए क्या चुनौतियां हैं, विद्यालय शिक्षा और एक सुरक्षित विद्यालय वातावरण सुनिश्चित करने के लिए चुनौतियों का समाधान कैसे करें, अधिगम में ह्रास पर काबू पाना, अधिगम को मज़ेदार बनाना, सारांश, पोर्टफोलियो गतिविधि, अतिरिक्त संसाधन और प्रश्नोत्तरी। फिर है अधिगम के उद्देश्य। इस मॉड्यूल के समाप्त होने पर आप सक्षम होंगे कोविड 19 की प्रकृति और विद्यालय के कामकाज पर इसके द्वारा उत्पन्न चुनौतियों का वर्णन करने में, छात्रों और विद्यालय के अन्य अधिकारियों के स्वास्थ्य और कल्याण को सुनिश्चित करने के लिए सुरक्षा उपायों का पालन करने में, विद्यालय में अधिगम को बढ़ावा देने के लिए विभिन्न गतिविधियों को अपनाने में, शिक्षार्थियों के अनुकूल मूल्यांकन के तरीकों का उपयोग करने में, छात्रों के मानसिक कल्याण को बढ़ावा देने के लिए छात्रों के अनुकूल कक्षा व्यवहारों का विकास करने में। फिर आता है सामग्री की रूपरेखा, कोविड 19 से ग्रस्त व्यक्ति की पहचान की चुनौती, विद्यालयों को फिर से खोलने की चुनौतियां और चिंताएं, विद्यालय में सुरक्षा सुनिश्चित करना, विद्यालय खोलने से पहले की तैयारी, विद्यालय में छात्रों के प्रवेश और निकास के दौरान सामाजिक दूरी बनाए रखना, विद्यालय की अवधि के दौरान किए जाने वाले व्यवहार, सुरक्षित छात्रावास सुविधाएं प्रदान करना, अधिगम और मूल्यांकन, छात्रों के मानसिक कल्याण को सुगम बनाना। फिर नेक्स्ट है विद्यालय शिक्षा में चुनौतियों को समझना। कोविड 19 एक संक्रामक बीमारी है जो हाल ही में खोजे गए कोरोना वायरस से उत्पन्न हुई है। दिसंबर 2019 में चीन में इसका प्रकोप शुरू होने से पहले यह नया वायरस आ गया था, इसलिए इसे नोवल कोरोना वायरस कहा गया। खांसी और छींक के माध्यम से उत्पन्न संक्रमित व्यक्ति की सांस की बूंदों के साथ सीधे संपर्क के जरिए कोविड 19 प्रेषित किया जाता है। सुरक्षित विद्यालय सुनिश्चित करना, छात्रों शिक्षकों को कोविड 19 के बारे में जागरूक और सतर्क करना, विद्यालय के बच्चों में स्वास्थ्य, उनके कल्याण और स्वच्छता को प्राथमिकता देना, सामाजिक दूरी बनाए रखना और तनाव मुक्त अधिगम के माहौल को बनाना, जागरूकता पैदा करने, सुरक्षा का अभ्यास करने, व्यायाम, मॉक ड्रिल आदि के लिए प्रयास किए जाने चाहिए।
फिर आता है कक्षा में छात्रों के बीच दोस्ताना तरीके से कोविड नाइन्टीन के बारे में मृतक, सामाजिक कलंक और भय पर चर्चा करके जागरूकता पैदा करें। प्राथमिक कक्षा के बच्चों के लिए कुछ सूक्ष्म योगाभ्यास जैसे सिर, पैर, कंधे को घुमाना, स्ट्रेचिंग आदि और उच्च प्राथमिक कक्षा के बच्चों के लिए कुछ सरल आसन जैसे ताड़ासन, वृक्षासन, स्वातिकासन, वज्रासन और अन्य सांस लेने के अभ्यास जैसे कि कपालभाति, अनुलोम विलोम प्राणायाम भी आयोजित कराए जा सकते हैं। वैकल्पिक दिवसीय विद्यालय योजना की परिकल्पना यह है कि महामारी अवधि के दौरान छात्रों के अधिगम में विद्यालय में आमने सामने शिक्षण और घर पर स्वाध्याय करना शामिल है। दोस्तों, इस पीडीएफ की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है, जो कि जो है पीडीएफ आपका पासवर्ड प्रोटेक्टेड है, जिसको कि मैं अभी आपको थोड़ी देर में बताने वाला हूँ। विद्यालय शिक्षा को चुनौती। हम सभी जानते हैं कि रोकथाम इलाज से बेहतर है। किसी व्यक्ति में बीमारी के लक्षणों का शुरुआत में ही पता लगाना पहला कदम है। अनभिज्ञता एक बहाना नहीं है। जागरूकता हर किसी को स्वयं के साथ साथ दूसरों की देखभाल करने के लिए तैयार करने के लिए महत्वपूर्ण है। कोविड नाइन्टीन के लक्षण के संबंध में विभिन्न माध्यमों जैसे मास मीडिया, पोस्टर, चार्ट आदि के साथ साथ अन्य पहलुओं जैसे कि करने और नहीं करने वाली बातें, हाथ धोने का सही तरीका, मास्क पहनना और सैनिटाइजर सैनिटाइजर का उपयोग करना महत्वपूर्ण है। सभी के ज्ञान और जानकारी के लिए प्रमुख स्थानों पर पोस्टर लगाना कोविड नाइन्टीन के खिलाफ लड़ाई लड़ाई में योगदान करेगा। फिर आता है विद्यालयों को पुनः खोलने की चुनौतियाँ और चिंताएँ। कोविड नाइन्टीन के प्रति जागरूकता पैदा करना और सतर्कता बरतना, विद्यालय बच्चों के स्वास्थ्य, कल्याण और स्वच्छता को प्राथमिकता देना, सामाजिक दूरी बनाए रखना, तनाव मुक्त अधिगम का माहौल बनाना, बाल सुलभ शिक्षण अधिगम विधियों को व्यवहार में लाना, अनुभवात्मक अधिगम पर ध्यान देना, स्वाध्याय को प्रेरित करना, अधिगम के परिणामों को सुनिश्चित करना, डिजिटल ऑनलाइन शिक्षा, प्राथमिक विद्यालय में परामर्श सेवाएँ प्रदान करना, शिक्षक माता पिता समुदाय की भागीदारी। फिर आता है विद्यालयों में सुरक्षा सुनिश्चित करना। विद्यालय में एक सुरक्षित वातावरण सुनिश्चित करना ताकि कोई भी वायरस से संक्रमित ना हो। सभी हितधारकों की चिंता और जिम्मेदारी है। संकट की इस घड़ी में इस जिम्मेदारी को निभाने के लिए प्रत्येक हितधारक को खड़े रहने की जरूरत है। विद्यालय खोलने से पहले की तैयारी, विद्यालय के अधिकारियों को विद्यालय में किए जाने वाले सुरक्षा उपायों के बारे में चर्चा करनी चाहिए और प्रयास करना चाहिए। इसमें शौचालय सहित विद्यालय परिसर की स्वच्छता पर विचार विमर्श करना, हाथ धोने की व्यवस्था करना, सभी के द्वारा चेहरे पर मास्क लगाना, उपलब्ध कराना आदि शामिल है। विद्यालय में सामाजिक दूरियों को बनाए रखने के लिए नियमन के बारे में निर्णय लेने की आवश्यकता है। फिर आता है सभी कर्मचारियों को लक्षणों के प्रति सतर्क रहने और स्थानीय नगर पालिका अधिकारियों, जिला प्रशासन और अस्पतालों के संपर्क में रहने की जरूरत है। जब विद्यालय में कोई भी बीमार महसूस करना शुरू कर दे, शिक्षकों को अन्य कर्मचारियों द्वारा अपनी किसी बीमारी को नहीं छुपाने के प्रति जागरूकता आवश्यक है। विद्यालय प्रमुखों को ऐसे कर्मचारियों को छुट्टी पर रहने की अनुमति देनी चाहिए, यद्यपि इसका जो है अनावश्यक लाभ लिया जा सकता है। विद्यालय को खोलने से पहले सुरक्षा मुद्दों पर चर्चा करने के लिए माता पिता, शिक्षक संघ और विद्यालय प्रबंधन समितियों की बैठकें यदि संभव हो तो ऑनलाइन माध्यम से आयोजित की जा सकती हैं। माता पिता को विद्यालय आने से पहले उनकी और बच्चे द्वारा की जाने वाली आवश्यक तैयारी के बारे में सूचित किया जाना चाहिए। विद्यालय और समुदाय के बीच प्रभावी संचार तंत्र का निर्माण करने की आवश्यकता है।
फिर आता है प्रत्येक माता पिता के व्यवसाय का विवरण एकत्र करना महत्वपूर्ण है, क्योंकि कुछ माता पिता गाँव, शहर, ज़िले के भीतर और बाहर विभिन्न स्थानों की यात्रा कर सकते हैं। स्थानीय स्वास्थ्य अधिकारियों से परामर्श किया जा सकता है और आपातकालीन स्थिति को संभालने के लिए व्यवस्था की जा सकती है। प्रत्येक विद्यालय में mobile portable hand wash cum sanitizer sanitizer सुविधा की व्यवस्था की जानी चाहिए। कई विद्यालय में अभी वह नहीं हो सकते हैं। क्रमबद्ध विद्यालय समय पर चर्चा और उसे अंतिम रूप देने की आवश्यकता है। फिर आता है सामाजिक दूरी। सामाजिक दूरी को बनाए रखना, छः फीट या दो गज की दूरी एक महत्वपूर्ण सुरक्षा आवश्यकता है। तो दोस्तों, आप जिसका इंतजार करना चाह कर रहे हैं, मैं आपको बता दूं, इस पीडीएफ का पासवर्ड है कोर्स 17। अंग्रेजी में लिखना है, कैपिटल लेटर में लिखना है, C O U R S E one seven, course seventeen लिखेंगे, आपका पीडीएफ ओपन हो जाएगा। तो आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। प्रत्येक कक्षा के आधे छात्र विषम तारीख, शेष आधे सम तारीख को विद्यालय में उपस्थित हो सकते हैं। कक्षाएं एक, तीन, पाँच, छः, आठ, दस और बारह विषम तारीख और शेष कक्षाएँ सम तारीख को विद्यालय में लग सकती हैं। विद्यालय नहीं आने वाले छात्रों को नियत कार्य, गृह कार्य आदि दिए जा सकते हैं, जिसकी देखरेख शिक्षकों को करनी होगी। व्हाट्सएप या अन्य किसी भी समूह का गठन छात्रों और अभिभावकों के साथ सीधे संवाद करने के लिए किया जा सकता है। परिवहन के साधन, जहां तक संभव हो बच्चों को अपने व्यक्तिगत परिवहन का उपयोग करने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। विद्यालय में छात्रों का प्रवेश और निकास, बुखार, खांसी और जुकाम के लिए बिना चूक किए विद्यालय के प्रत्येक कर्मचारी की स्कैनिंग, बुखार, खांसी और जुकाम के लिए विद्यालय में प्रवेश के समय हर बच्चे की रोजाना स्कैनिंग, साबुन और पानी की सुविधा के साथ पर्याप्त संख्या में हाथ धोने की जगहों का प्रावधान और यह सुनिश्चित करना कि प्रत्येक बच्चा नियमित अंतराल पर और विशेष रूप से भोजन करने से पहले और बाद में अपने हाथों को धोता है। यदि विद्यालय में सभी चरण की पढ़ाई है तो प्राथमिक कक्षाओं का आरंभ और समापन अलग अलग रखा जा सकता है। विद्यालय बस से आने वाले छात्रों और माता पिता द्वारा पहुंचाए जाने वाले छात्रों के लिए अलग अलग उठाव और पहुंचाव स्थल, किसी भी अपंजीकृत बस या वैन को छात्रों के लेने और छोड़ने की अनुमति नहीं है। विद्यालय बस वैन में उचित सामाजिक दूरी सुनिश्चित करना। फिर आता है विद्यालय अवधि के दौरान अभ्यास किया जाना। सभाएँ, बैठकें, खेल के मैदानों का उपयोग और अन्य गतिविधियाँ जहाँ सामाजिक दूरी बनाना संभव नहीं है से बचा जा सकता है। बच्चों के मिलने जुलने को सीमित करने की आवश्यकता है, जैसे कि खेल के मैदान के समय को क्रमबद्ध करना और समूहों को कला, संगीत और व्यायाम जैसी विशेष गतिविधियों के लिए अलग रखना। छात्रों और विद्यालय के अन्य अधिकारियों को साबुन और पानी से एक अच्छी गुणवत्ता वाले सैनिटाइजर के बार बार हाथ धोने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। विद्यालय में प्रमुख स्थानों पर कुछ पोस्टर, चार्ट, प्रोजेक्ट प्रदर्शित किए जा सकते हैं। शिक्षकों को उन्हें सुरक्षा उपायों के बारे में याद दिलाने की जरूरत है। सभी पदाधिकारियों और छात्रों को समुचित विद्यालय अवधि में मुंह और नाक को ढकने के लिए फेस मास्क पहनना होगा। कक्षा कक्ष व्यवस्था पद्धति माता पिता, विद्यालय विकास प्रबंध समिति और स्थानीय विद्यालय अधिकारियों के परामर्श से निर्णय लिया जाना चाहिए। छात्रों के बीच लगभग छः फीट की दूरी होनी चाहिए। कक्षा कक्ष के आकार और छात्रों की संख्या के आधार पर निर्णय लिए जाने की आवश्यकता है। समूह कार्य ईमेल, व्हाट्सएप और व्हाट्सएप के माध्यम से और विद्यालयों में इसे सामाजिक दूरी को ध्यान में रखते हुए किया जा सकता है।
फिर दोस्तों आती है प्रश्नोत्तरी, जो आपसे प्रश्न किए गए थे। छात्रों के अधिगम परिणाम का समय समय पर मूल्यांकन शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में सुधार करने और शिक्षण विधियों में मदद करता है। दुनिया भर में हाल ही में खोजी गई संक्रामक बीमारी कोविड नाइन्टीन महामारी बन गई है। विद्यालय में सामाजिक दूरी को बनाए रखने का प्रभावी तरीका है छात्रों के क्रमांक के अनुसार वैकल्पिक दिवसीय विद्यालय शिक्षा। महामारी की अवधि के दौरान छात्रों के मानसिक कल्याण के मुद्दों को संभालने के लिए सबसे प्रभावी उपाय शिक्षक परामर्शदाता है। कोविड नाइन्टीन एक दूसरे से, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में खांसने छींकने से संचारित होता है। वैकल्पिक दिवसीय विद्यालय मॉडल को कारगर बनाने में अध्ययन सामग्री प्रमुख चुनौती नहीं है। छात्रों को कोरोना वायरस के प्रचार से बचाने के संबंध में विद्यालय में सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए सभी हितधारक जिम्मेदार हैं। किसी व्यक्ति को कोविड नाइन्टीन महामारी से संक्रमित होने से बचाने की सबसे उपयुक्त विधि सामाजिक दूरी। छात्रवासियों के लिए सुरक्षित संग्रह सुविधा की व्यवस्था सुरक्षित करने का सही समय विद्यालय में प्रवेश लेने के दौरान है। कोरोना वायरस के कारण होने वाला कोविड नाइन्टीन एक संक्रामक रोग है। तो इस तरह से दोस्तों ये रहा आपके छः प्रश्न, मैंने छः प्रश्न के आंसर बता दिए और आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लग रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। ऐसे ही समय समय पर मैं आपके लिए एक आवश्यक वीडियोज़ लेकर आता रहूँगा। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।